राफेल विवान सौधे पुराय सुप्रीम कोट के फैसले के बाद बीजेपी कॉंग्रेस पर हमला वर है कानूर मंत्री रविशनकर प्रसाद ने फैसले के बाद प्रेस कानफरेंस में कहा कि राखुल गांधी और कॉंग्रेस ने देश को गुमरहा किया है और ऐसे में उन्हें देश से माफी मांगनी चाहिए रविशनकर प्रसाद ने कहा कि सुप्रीम कोट से बच्चने के लिए तो राखुल गांधी ने माफी मांगनी है लेकिन देश की जनता के सामने क्या करेंगे उनसे माफी आखर कब मांगेंगे केंदर मंत्र ने भी कहा कि राफेल मामले में सच की जीत होई है I would discuss in detail subsequently but let me formally make a clear demand that Congress party must apologize to the country and Rahul Gandhi in particular must apologize to the country people having a saga of corruption from Jeep scandal to Bofors to submarine to Augusta Westland where undertaking a political sponsored program masquerading as the quest for justice आज Supreme Court ने रफेल के इसको लेकर दायर की गई review petition को पूरी तरह से खारीज कर दिया है मैं Supreme Court के इस फैसले का स्वागत करता हूँ और इस से हमारी सरकार के stand का vindication हुआ है इस फैसले के पर डाम सरूप बलकि हमारी सरकार की जो decision making की जो transparency है उस पर भी Supreme Court ने अपनी महर लगा दी है और राफेल के समद में जो भी नेर्डे लिया गया था वो पूरी तरह से पारदर्श्रा के आधार पर लिया गया था और साथी defense preparedness की urgency को ध्यान में रखकर यह फैसला किया गया था रास्टर हिट में यह फैसला था और मैं समझता हूं कि defense preparedness से जुड़े हुए मामलों का किसी भी सुरत मेरा identity करण नहीं किया जाना शाहिए